वेल्केमेडेशन अभी आप देखने मैथेमेडिशन रायंदर कंसेप्ट आफ मैथेमेडिक्स जा मिलके आपको हायर मैथेमेडिशन ले रेट अनेक टाइप का वीडियो और अभी हम डिसकस करने वाले पार्शेल डिफ्रेंशेशन का कुछ बहतरीन टर्म जो थियोरिक रहे हैं जैसे इंजिनियरी मैथमेडिशन से विद्यार किये हैं या फिर जो बीएसी कर रहे हैं या मसी कर रहे हैं या किसी कॉमडिटिक त्यारी करने वाले उन विद्यारी के लिए बहुत ही बिष्ट क्लिप तरीके के साथ आज हम इसको प्रूफ करने वाले है तो चलते ह इसका मेंचेप्ट क्या है और कैसे इसका फॉर्म बनेगा उसके बारे में इसका स्टेटमेंट के साथ हम काम करेंगे। दिखेगा लिखा गया है त्योर्म में इस U equal to f x, y is homogeneous function of degree n then then यहाँ पर x into double dc का स्पार्स यहाँ पर double dc x del y equal to n minus 1 del y del x फिर second है और यह थाद है एकके करके हम तर्म को प्रूफ करते कुछ statement को लिखते हुए इसका statement में लिखा है since u equal to f x, y is homogeneous function of nth order therefore from Euler's theorem यह Euler's theorem का formula है जो सामें दिख रहा है अग उसमें हम partially differentiate करते हैं x के respect में ज़र दिखते हैं partially differentiate differentiating differentiating first partially with respect to x partially differentiate करते हैं तो partially differentiate का form कैसे होगा ज़र देख लेते हैं इस form के लिए u into v का form बनेगा तो जखेएगा u हो गया आगे और del square del x square plus del u y del x v square कर देते हैं x में रगाएंगे तो x का partially differentiate x के respect में plus इसमें भी लगाते हैं तो यह x के respect में by मेरा constant part है वो बाहर आ जागा तो बाहर कर दे रहें वाहर ही बाहर और इसमें जब लगाएंगे तो आएगा क्या del square del x into del y n और यहां पी आ जगा n u y del x राइट इसका value आ जगा 1 1 आ जगा और यहां पी x लिखाएगा del square del x square जगा जगा तो del u y del x 1 y del square del x और del y n del u y del x यह part plus इसका जगा माइनस तो यहां पी x y del square del x del y n into del u y del x और यह part plus है तो यह जगा माइनस del u y del x राइट यह प्रक्रिया है अब इसके वाद एक काम कर सकते हैं दोनों में हम comment कर सकते हैं यहां पी लिखते हैं तो यहां पी लिखते हैं क्या x del square del x square plus y del square del x del y equal to दोनों में से del y del x common कर लेते हैं तो n minus 1 del u y del x यह हो गया फर्स्ट प्रूफ जो सामने दिख रहा है पर्फेक्ट प्रूफ राइट सामने देख लेजिए पुरी परिक्रिया डिटेल से हो जो सामने दिख रहा step to a step है point to point मेंने clear किया है चलिए तो यह प्रूफ हो गया हाँ पर लिखेंगे this proof first इस प्रूफ फर्स्ट राइट फर्स्ट प्रूफ हो गया है इसको एक क्वेशन मान लगते हैं सेकेंड एक काम करते हैं अगें hogyagrao raic from कि फ्रूफ कं फिर्स्ट में फ्रस्ट में ही चलते हैं पार्चेले डिफ्रेंशेट करते हैं वाल के रिस्पेक्ट में टिखेंगेंड टिफ्रेंशेटिटिग पार्स्ट पार्शेरी with respect to y y के respect में जब y के respect में partial differentiate करेंगी तो ये part कैसे होगा तो सबसे पहले एक चीज़ क्या करना है कि ये तो constant part हो गया x ये वहार हो जागा इसमें बलगाएंगी तो del square del y into del x पलस फिर partial differentiate लगाते हैं इसमें तो यहाँ पी u into v का part बनेगा u into v के लिए बनेगा तो ये वी के लिए ट्रम देखिए क्या क्या काम करते ही सबसे पहले y होगा del square del y square plus del u y del y और y के respect में y का differentiation और यहाँ पी equal to n है del u y del y यहाँ देखिया x del square del y into del x plus y del square del y square और यह part 1 आ जाएगा ठीक है तो बचेगा सिर्फ क्या del u y del y n del u y del y यहाँ लिख सकते हैं into 1 करके यह plus में ज़र क्या जाएगा minus में तो एक्स del square del square del y del x plus y del square del y square और यह part इजाएगा n del u y del y minus del u y del y दोनम से common कर लेगे तो x del square del y into del x plus y del square और y square और n minus 1 del u y del y अब इसके वाद जो है यह part देख लेगे यही है साथ ने जो यह perfect proof हो गया राइट इसको एक question मान रहते हम third यह भी proof हो गया this proof this proof second अब ज़रा देखीगा second भी proof हो गया clear अब third के और चलते हैं चलिए तो अब ज़रा हम प्रूफ करने के लिए multiplying multiplying second y x and third y then second में x से multiply करना है third में y से multiply करना है ठीक है and then adding and then adding adding right अब हापई एड करते रहें क्या क्या है ज़र देखिया second में हम x से multiply करते हैं x से multiply क्या x del square del x square plus y del square del x del y plus y y है third में multiply करते हैं x del square del y del x plus y del square del y square right right equal to equal to इसमें इसमें भी हम x से multiply करते हैं del x into del y y से multiply करते हैं x y del square del y del x और यहां पर यहां पर आएगा y square del square del y square एक काम करते हैं कि n minus 1 common करते हैं del del y del x del y del y right अब इसमें बचे हैं क्या x बचेगा और minus y बचेगा x plus y बचेगा ठीके और दोनों का ट्रम बचेगा तो हम लिख देते हैं एक लाइन ग्रादा बनियाओ चलिए एक लाइन क्या लिखते हैं n minus 1 n minus 1 x del y del x plus y del y del y एक टर्म बचेगा जो सामने दिख रहा है किलिए रहे कहीं कट नहीं रहा कहीं डिवर नहीं हो रहा देख लिए लेकिन इस फॉर में मैंने इस टर्म के लिए क्या माना था माने थे क्या ज़र दिखीगा last line x square del square del x square ये पाट रहे दोनों एक ही है चाहे तो del y del x रहे या del x del y रहे दोनों एक ही होता है जो मैंने पहले बताया है दोनों add करेंगी तो 2 xy del square del x del y plus y square del square del y square अब इसके बाद यहाँ पी n-1 और ये पूरा पाट को मैंने n-u माना है तो इस पूरा पाट के लिए n और यहाँ पी का लिए u तो यह जो रहे देखी है this proof is third right this proof third right third बैने proof के जो सामने दिख रहा है वहाँ कैमरा से कट रहा है लेकिन काम चला लेना है clear है तो इस तरह से मेरा perfect t2 मैंने proof कर दिया जो सामने दिख रहा है इस पर एक बहुतरीन example बताते हैं तो clear हो जागा और concept भी clear कर देए right next question हालाकि कभी-कभी exam में ये पूछते रहता है तो इसको मैंने term को इसलिए special मैंने इसको proof कर दिया है तो सामने दिख लेकिस पर question कैसे रहेगा question थ्वा दिखाते हैं जादे बढ़ीना होगा चली question क्योंड चली मैंने question जो दिया है सामने दिख रहा है यूबर आवाए 10 u-hats x q plus y q upon x minus y find the value of सामने दिख रहा है ठीक इसके बढ़ीन कानला है तो पहरे देखे पहरे इसका हमोजिनियस में order का भी टर्म हम दिखाते हैं ठीक एक order केतना होगा solution given 10 u equals to x q plus y q upon x minus y first of all x q common कर लेते हैं तो बच्चेगा 1 plus y q upon x q x common कर लेते हैं तो 1 upon y upon x जिसमें से कटेगा तो x square का टर्म बचेगा 1 plus y q upon x q divide 1 minus y upon x जिसमें से x square जो function है देखेगा यह function का form ऐसे x के पॉरेन f y upon x तो n मेरा का टर्म केतना है 2 है यानि n केतना हो गया 2 का form यानि यह term जो है order केतना हो गया 2 हो गया यहां लिख देते हैं therefore एक लाइन यहां मैंने कहा 10 u is homogeneous function of second order यह order केतना हो गया 2 हो गया अब इसका एक form इस रूप का जो लिखते हैं therefore therefore from formula यह थार्ड नमर फ्रॉर्म था ना उसी फ्रॉर्म का में आपी यूज करेंगी therefore formula x square del square del x square plus 2xy del square del x del y plus y square del square del y square equals to n into n-1 u u एसा ही होता है n into n-1 u लेकिन यहां पी u ने यहां पी एक form मानना पड़ेगा इस टर्म को हम मान लेगी इस टर्म को मान लेते हैं क्या देखिए यहें पी मान लेते हैं let 10 u बरावर भी मान लेते हैं तो यहां पी लिखना हो right क्यों u v का टर्म मान लेते हैं अब यहां पी n आया है क्या भाई तो n आया है मैं केतना 2 यहां n का form केतना है 2 है यहां पे लिखावा है इन 2 ठीक है यहां 2-1 into v बरावर क्या हो गया 2 v right यह function का form क्या आ गया 2 v आ गया clear है अब यह तो 2 भी है जो मैंने दिखाया इस function को equation first मान लेंगी इसको मैंने क्या मान लिया equation first मान लिया clear है इसको यह पी stop रखेंगे हम आगे कटर्म चलते हैं लेकिन जो यहां पी function कटर्म मैंने भी माना है वट क्या है कि tan यहां पी v equals to tan u right चलिए अब step to step हम solution करते हैं कैसे अब देखिए देखिए इसका हम differentiate x के respect में दो बार करके देखाते हैं देखिए x के respect में करते हैं partial differentiate tan u का differentiation 6 square u del u y del x फिर इसमें एक और और differentiate करते हैं del square del x square u into v तो पहले sec square u तो आ गया जगा del square del x square plus del u y del x अब इसमें लगाएंगे sec का होगा to sec u और sec का क्या होगा sec x into tan x यह sec u into tan u और del u y del x right यह पाट आया है तो यहां पी लिखेंगे क्या क्या लिखेंगी दिखेगा sec square u del square del x square plus 2 sec square u tan u u और यह दोनों एखिया है इसलिए hall square del x hall square right यह जो पाट आया है यह del v y del x का उत्वा साल का cut रहा राइट क्याम क्याम और हम निचे कर देते हैं चलिए तो अब जो है हम यहां पर इसे बनाते हैं right थोड़ा सा बड़ा solution होगा अब यहां पर एक काम करते हैं similarly यह तो रहा x के respect का similarly अब देखेगा del square del y square y के respect भी जब करते हैं तो इसा ही रहा sec square u del square u y square plus 2 sec square u tan v और यहां हो जागा del u y del y का whole square right यह गया double dc और y के respect में x के respect में जो सामने दिख रहा है प्रक्रिया detail से अब इसके बाद चलते हैं आगे का form में तो यह जो form है इसमें हम x के respect करे y के respect का बना लेते हैं एक बर और again तो यहां पर जो function है del v y del x तो इस form में हम एक बाद y के respect में differentiate कर लेते हैं right तो लिखाएगा del square v del y del x तो इसमें जब हम लगाते हैं differentiation तो u into v का term बनेगा तो इसमें जब लगाते हैं तो इसमें जब लगाते हैं del square del y del x right plus del u y del x आगे हो जाएगा और इसमें जब लगाते हैं क्या होगा to sec u और sec u into ten u right second into ten u और निखाएगा del u y del y del u y del y क्योंकि y के respect में right देख लिए कई गलब तो नहीं है हाँ y के respect में है इस form को हम लिख सकते हैं ऐसे पुरी परक्रिया sec square u del square del y del x और यहां पर क्या है यह x वाला turn को आगे हो गया है और यह पीछ हो गया चाहरी सकते हैं 2 sec square u ten u sec square u ten u sec square sec square u ten u del x और यहां del u del x del u del y right यह function का ठीक है अब चलते हैं अब चलते हैं from first first तो यही है जो सामेत दीख रहा है from first direct काम करते हैं x square तो x square है और यहां पे del square del x square यह पूरा function है जो हम put कर दे रहें right put करते हैं इसकी पूरी परिक्रिया detail है और पूरा form को हम एक टे करके step step put करते हैं तो सेक स्क्वार u सेक स्क्वार u del square del x square plus 2 सेक स्क्वार u tan u del u y del x का हौल square फिर है plus plus 2xy 2xy यह नहीं देते हैं 2xy और यह जो part है इसका value यह वाला है यह ही तो है तो इसको पूरा term का हम लिख देते हैं तो सेक स्क्वार सेक स्क्वार u del square del y del x plus 2 सेक स्क्वार u tan u del u del x del u del y right फिर plus plus y square del square del y del square del y del square यहां यहां पे सामने दिख रहा है इसका value यहां पे put कर दे रहें तो यहां पे दिखीगा सेक स्क्वार सेक स्क्वार del square del y square plus 2 सेक स्क्वार u tan v del u y del y i ka hall square और equal to लिखाएगा equal to 2 v equal to 2 v equal to 2 v equal to 2 2 लेकिन अब v क्यासान प्राफ कोड़ कर सकते है tan u tan u right देख लिए पूरी प्रिक्रिया detail है step plus step कहीं चूर तो नहीं रहा है चलिए step to step काम करते हैं कैसे ज़र देखिए सबसे पहले सेक स्क्वार सम में multiply करते हैं 2 x compound एक्स है सेक असक्वार तो यहां पहले लिए इसे एक्स स्क्वार sakes कक्वार कि यूज डेल स्क्वार डेल एक्स असक्वार पल्स 2ů एक्स स्क्वार इसे नहीं पहले एक्स centuries लीग देते हो पापड दू लिखाते रहेगा तू सेक स्क्वार यू टैन यू डेल यू वाई डेल एक्स का हॉल स्क्वार पलस टू एक्स वाई सभी में करते हैं टू एक्स वाई सेक स्क्वार यू डेल यू डेल वाई डेल एक्स टू टू एक्स वाई ये पूरा ट्रम निखा ज़़ा आसा है 2, sec square u, tan u, del y, del x, del y, del y, right, y square multiply करते हैं, y square, sec square u, del y square, del y square, plus y square, 2, sec square u, tan v, del y, del y ka whole square, right, equal to 2, tan u, अब इसके बाद हम इसमें क्या करते हैं, कहीं गर्वल है, त्षबा से, काट रहा है, और याद में कटी आ गया है, हम यहाँ प्र बाद से मिटार के लिए देते हैं, क्योंगे आप यहाँ आटे का नहीं, right, मिटा रहते हैं, अब ज़र देखिए common किसे किसे करते हैं पहले सेक अस्क्वार common हो गया और सेक अस्क्वार का टर्म सिर्फ सेक अस्क्वार का टर्म सेक अस्क्वार का फॉर्म देखिए यहां भी सेक अस्क्वार का फॉर्म है और यहां भी सेक अस्क्वार का फॉर्म है यह तीनों से का स्क्वार common कर लेते हैं यहां भी common कर लेते हैं सेक अस्क्वार यू common क्या तो क्या क्या बचेगा एकस स्क्वार डेल अस्क्वार डेल एकस स्क्वार पलस यहां भचेगा टु एकस वाई टु एकस वाई डेल अस्क्वार डेल वाई यहां पी वाई स्क्वार सेक स्क्वार जो कॉमन हो या तो डेल स्क्वार डेल वाई स्क्वार पलस पलस जो बचा है इसमें तू इंटू सेक स्क्वार टैन यू तू इंटू सेक स्क्वार टैन यू तू इंटू सेक स्क्वार टैन यू कॉमन कर लेते हैं तू इंटू सेक स्क स्क्वार यू टैन यू कॉमन कर लिया तो क्या कि बचा है हाँ पी एक्स स्क्वार डेल यू यू वाई डेल एक्स का हॉल स्क्वार पलस फिर यहाँ पी तो इन्टु एक्स वाई और यह वह लट्रम बचा है डेल यू आई डेल एक्स डेल यू आई डेल यू आई डेल यू आई डेल यू आई राइट पलस पलस नहीं इसा है पलस फिर इसमें से कॉमन करेंगे तो वाई स्कॉार और यह लाइन तो कॉमन होई गया तो बचा डेल यू वाई डेल यू का हॉल स्कॉार इक्वल टू इक्वल टू टू टैन यू राइट फिर इसमें हम देखते हैं कि यह लाइन जो है सेक स्कॉार यू और एक्स स्कॉार ड Del x square plus 2x y, del y or del x plus y square, del square, del y square plus 2 sec square u, tan u, a square plus 2ab plus b square, a plus b ka whole square, a x into del y del x, y into del y, del y ka whole square, a plus b ka whole square, a square plus 2ab plus b square, और equal to, लिखा हुआ है, 2 tan u, जो 2 tan u, राइट, चली, यहाँ तक तो किलिए है, आगे हम मिटाते ही, आगे हैटर ब्रहाते ही, चली, एक लाइंट में हुए direct लिखी, x into del y del x plus y into del y del y equal to sin 2u, यह direct इसके पिछले lecture में मैंने बहुत detail से explain किया है, और अगर चाहते हैं तो short हम यहाँ पर इसे निकालना चाहते है, देखीगा, यहाँ पर मैंने क्या क्या है कि say square u, del y del x, इसमें हम x से multiply करेंगी, जो यह part, फिर इसमें आगर हम y के respect में इसको बनाएंगी, और फिर y से multiply करेंगी, जो term solution करके आएगा, वो यही part आएगा, वो term किसे निकालना है, इस term से निकालना है, एक बार x के respect में, एक बार y के respect में, और x के respect जो आएगा, उसमें x से multiply करना है, y के respect में जब करेंगे y से आप दोनों को add करेंगे तो term solution का term इतना आएगा इसके पिछे lecture में मैंने बहुत उधर से clear किया अभी ततकार में direct लिखेंगे तो यहाँ पर direct लिखेंगे पार्ट ठीक है देखेंगे अगला step से क स्क्वार यू, x स्क्वार, del स्क्वार, del x स्क्वार, 2xy, del स्क्वार, del y, del x, y स्क्वार, del y स्क्वार, plus 2 2, ऐसा ही रहा जगा, 2, 6 square u, 10 u, राइट, और इस पुरा पार्ट का लिखाएगा, sin 2 u, तो square है तो sin square 2 u, equal to 2, 10 u, राइट, यह वाला पार्ट आ गिया, अब इसके बाद एक काम करेंगे, कि यहाँ पीसे 10 u, पुरा पलास सही रहा जगा, माइनस, राइट, तो इस पुरा पार्ट को हम हटाते हैं, ठीक है, यह मंटिप्ला इसे डिवाइड में आ जाना, तो इसको माइनस का करके डिवाइड में करते हैं, तो x square del square, ऐसे वाला पार्ट, 2xy del square, del square u, del y, del x, y square, del square, del y square, यह पार्ट इधर कर देते हैं, तो 210 u, माइनस, 2xy square u, 10 u, sin square, sin square, 2 u, और यहाँ पीज़ रहा है, यह मंटिप्लाइज से डिवाइड में आएगा, तो 6 square u, यह पुरा में डार देते हैं, इसी का भैलू पूछ देते हैं, इसी तर्म का भैलू यहाँ पीछ रहा था, जो कोशन में सामने, दिख रहा है, फ्रेज में डार देते हैं, इसका स्टेप बहाते हैं, कैसे कैसे, 210 u, common कर लेते हैं, 210 u, मैंने common किया, और 1 minus, यहाँ बचा क्या, 2 तो नहीं बचागा, यहाँ बचागा क्या, सेक square u, और sin 2a का फॉर्मुला, तो 2 sin a, तो square है सब square होगा, 2 sin a u, cos u, और square है तो square, राइट, और यहाँ पी का जो पार्ट बचेगा, सेक square को 1y, cos square, राइट, यहाँ पी का पार्ट देखेगा, यहाँ पी 10 है, तो 2 sin u y, cos u है, और पुरा का यहाँ पी जो बगर में है, वो 1y, cos square, ठीक है, यहाँ पी लिखी देते हैं इसे, 1y, cos square, cos square u, ठीक है, ज्यादा कट रहा है, ज्यादा कट रहा है, तो इसको हम डिरेक्ट लिख देते हैं, 1y cos sq A u, ठीक है, अब यहाँ पी एएक काम करते है, क्या काम करते हैं, कि cos sq A U है, आसे 1y काus हैं, तो इस से वो कट जाएगा, तो क्या हो चैगा, 1-2 जा चार, sin sq A u, ठीक है, यह पार्ट बचा, और ए वो cos कर जागा, यह वो cos उपर जगा, ठीक है, तो इसका final result हम मैं लिख देते हैं, क्या लिखते हैं, 2 sin u cos u into 1-4 sin square u, जो सामने दिखा, और वो भी complete answer दिखा, इसको हम finally result इसी को बोले, क्लियर है, देख लिए, पुरी प्रक्रिया detail से कहीं dot नहीं, यहाँ पी हम एक step और लिख सकते हैं, क्या ल cos sine 2a, and sine 2u, 1-4 sin square u, complete answer, यह भी लिख सकते answer, वो भी लिख सकते हैं, चलिए, तो यह final result जो सामने दिखा, प्रक्रिया detail से concept के लिए, ठीक है, तो आज एतना ही, बाग की business, फिर next video में बताएंगे, और भी इसके बेहतरीन तरीके के साथ, चलिए, फिर next class में, और detail से, दूसर topic और चलने वाले, क्लिए रहे, चलिए, फिर मिलते हैं, नेक्स वीडियो में नए तरीके, नए फॉर्मक के साथ, जब तक के लिए आप लोग खुश रहे हैं, स्वस्त हैं, और मस्त रहे हैं, पढ़ाई अच्छा लग रहा है, तो बिध्यारतियों में जरूर शेयर नेक्स टॉपिक बताएंगे बेहतरीन तेरी कैसे नेक्स क्लास में, ठीक हैं?